दोस्तों, आपके अपने YouTube channel A plus academy में आपका स्वागत है। मैं हूं धीरज वैष्णव और इस क्लास के अंदर आज हम यहां पर vitamins, खनिज लवण और जल तथा न्यूक्लिक अम्ल के बारे में बात करने वाले हैं। मुझे पता है vitamins के नाम याद रहते हैं, लेकिन कौन सा विटामिन किसके साथ है नाम, ये हमें याद नहीं रहता है। ठीक है दोस्तों, तो हम यहाँ पर ट्रिक से भी चलेंगे और कंसेप्ट से भी चलेंगे ताकि आप कभी भी इसे भूल ना पाओ। ठीक है, तो सबसे पहले हम दोस्तों यहाँ पर vitamins के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले vitamins हम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पढ़ते हैं। ए के बारे में बात करेंगे, फिर B, C, D और ई और उसके बाद के के बारे में बात करेंगे। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर आपको क्या करना है, एक बार मेरे साथ साथ थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी है कि रेटिनोल, थायमिन, एस्कॉर्बिक अम्ल, कैल्सीफेरोल, टोकोफेरोल तथा फेलिक्विनोन। अब इतना सा आपको ध्यान रखना है कि ये ये नाम होते हैं, ये नाम के कोई प्राणी है, इतना सा आपको ध्यान रखना है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, एक ट्रिक है छोटी सी, थोड़ा सा मैंने सोच के बनाई आपके लिए, एक बार मुझे कमेंट में जरूर बताना कि कैसी ट्रिक है और क्या आप ऐसी ट्रिक से ही पढ़ना चाहते हैं। कभी कभार मान लो ऐसे जब कठिन वर्ड आ जाए, बहुत सारी चीजें एक साथ आ जाए, क्या आप इसी तरीके से पढ़ना चाहते हैं, एक बार मुझे कमेंट करके जरूर बताना। ठीक है दोस्तों, अब देखिए, एक बालक था, वो क्या करता था दोस्तों, रटता था, कोई भी चीज है उसे रट लेता था, है ना। तो रटने पर आपके दिमाग में क्वेश्चन आया कि रटता था तो ऐसे कैसे टॉप करके फर्स्ट आ गया। ठीक है, सिर्फ इतना सा ध्यान रखना है, रटता था तो ऐसे कैसे टॉप करके फर्स्ट आ गया। भाई अपने मम्मी पापा को बोलते होंगे, अपने दोस्तों को बोलते होंगे, अरे यार वो तो रटता था फिर भी ऐसे कैसे टॉप करके फर्स्ट आ गया। तो यहां पर जो है रटता था तो रटना से हो जाएगा रतौंधी, रतौंधी, और था से हो जाएगा दोस्तों थायमिन, थायमिन, ठीक है, और ए से हो जाएगा दोस्तों, ऐसे से एस्कॉर्बिक अम्ल, एस्कॉर्बिक अम्ल, ठीक है, कैसे से हो जाएगा दोस्तों कैल्सीफेरोल, कैल्सीफेरोल। इसी प्रकार यहां से टे से हो जाएगा टोप से, यहां से हो जाएगा टोकोफेरोल, टोकोफेरोल, और लास्ट है यानी कि लास्ट वाला है हमारा फर्स्ट, फे से हो जाएगा दोस्तों ये फिलोक्विनोन, है ना, फिलोक्विनोन। अब मुझे बताओ कहां पर क्या, अगर आप इस ट्रिक को थोड़ा सा भी दिमाग में रखेंगे, मान लो वहां पर आ गया विटामिन बी का क्या नाम है, तो आपके दिमाग में रटता था तो ऐसे कैसे जो है टॉप करके फास्ट आ गया, तो टॉप और फास्ट तो लास्ट में आ रहा है, इसका मतलब बी का तो हो नहीं सकता। क्यों, ए और बी तो यहाँ पर है, ए का तो हो जाएगा रटता था यानी रतौंधी, बी का हो जाएगा यहाँ पर था यानी थायमिन। इस प्रकार से एक आइडिया लग जाएगा दोस्तों। ठीक है, एक बार अगर ट्रिक पसंद आए तो प्लीज यार लाइक जरूर करें एक बार वीडियो को। ठीक है, इसी प्रकार आप समझ सकते हैं विटामिन ए का यहाँ से रटता था तो रेटिनोल हो गया, रटता था, था से थायमिन हो गया, तो ऐसे से हो जाएगा एस्कॉर्बिक, ऐसे कैसे से हो जाएगा कैल्सीफेरोल, है ना, टॉप कर गया टॉप से हो जाएगा टोकोफेरोल, इसी प्रकार से फर्स्ट आ गया तो फर्स्ट से हो जाएगा फिलोक्विनोन, है ना, फे फे दोनों में आ रहा है, तो ये तो थोड़ा एक आइडिया लग जाएगा आपको। ठीक है, अब चलते हैं आगे दोस्तों, हमने ये नाम तो रासायनिक नाम इसके याद कर लिए vitamins के। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर विटामिन की कमी से होने वाले रोग।
ये आपको याद है, लेकिन होता क्या है कि उल्टे पुल्टे दिमाग में आते हैं कि हम इसे याद कैसे करेंगे। तो इसके लिए भी आपके लिए एक ट्रिक बनाई है दोस्तों, एक बार उसे जरूर एक बार आप देखें ध्यान से, ठीक है। अब हमें ये याद करना है यहाँ पर, तो देखिए ट्रिक क्या है। रात को बार बार सैनिकों ने रॉकेट पाकिस्तान पर गिराए जिससे रक्त बहने लग गया। हमारे जो सैनिक है उनकी लड़ाई पाकिस्तान वालों के साथ हो गई, तो उन्होंने क्या किया, पूरी रात को क्या रॉकेट गिराए जिससे क्या है कि वहां पर पाकिस्तान वालों के वहां रक्त बहने लग गया, ठीक है। अब रात से हो जाएगा दोस्तों रतौंधी, रतौंधी, ठीक है। मैं थोड़ा पेन चेंज कर लेता हूं, थोड़ा कंफर्टेबल लगेगा आपको, रेड के साथ रेड में मजा नहीं आएगा, ठीक है दोस्तों। रात से हो जाएगा यहां पर रतौंधी, रतौंधी, ठीक है। और बार बार से हो जाएगा दोस्तों बेरी बेरी, बेरी बेरी। और सैनिकों से हो जाएगा स्क्रवी, है ना, दोनों में से से आ रहा है स्क्रवी। रॉकेट से क्या हो जाएगा दोस्तों, रिकेट्स, रिकेट्स हो जाएगा। और पाकिस्तान से क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पाकिस्तान और यहाँ देखिए नपुंसकता है। अब नपुंसकता में और पाकिस्तान में आप देखेंगे सारे शब्द सेम है। पाकिस्तान में भी नहीं आ रहा है, पाकिस्तान में पे आ रहा है, पाकिस्तान में से आ रहा है, के आ रहा है और ते आ रहा है, सभी आ रहे हैं। यहाँ पर पाकिस्तान में और नपुंसकता में दोनों में, तो यहाँ पर हो जाएगा नपुंसकता, ठीक है दोस्तों। और इसके बाद क्या है, पर गिरा है जिससे रक्त बहने लगा, तो रक्त से क्या हो जाएगा, यहाँ पर रक्त का थक्का बनना, रक्त का थक्का बनना। अब इसे आप भूल करके बताएं, आप कभी भी नहीं भूल सकते दोस्तों, ठीक है। तो आपको सिर्फ इतना याद रखना है, रात को बार बार सैनिकों ने रॉकेट पाकिस्तान पर गिराया जिससे रक्त बहने लग गया। तो आप देखिए रात को गिराए तो रात से हो जाएगा रतौंधी, ठीक है। बार बार गिराए तो बेरी बेरी हो जाएगा। उस किस पे सैनिकों ने गिराए तो स्क्रवी हो जाएगा। क्या गिराए तो रॉकेट, तो रॉकेट से रिकेट्स हो जाएगा। किस पर गिराए, पाकिस्तान पे, तो नपुंसकता, क्योंकि पाकिस्तान में भी सारे शब्द आ रहे हैं ये वाले, ठीक है। तो क्या करने लग गया, रक्त बहने लग गया वहां पे। अब इसे भूल कर बताए, आप नहीं भूल सकते, मेरी गारंटी है दोस्तों। अब चलते हैं एक और मजेदार ट्रिक की तरफ, ठीक है। वो ट्रिक है दोस्तों ये वाली आपके सामने। ये भाई साहब जो आपको दिख रहे हैं ये क्या है, ये थोड़े से एटीट्यूड में है, है ना, और ये है जो बेचारे भोले वाले हैं। अब देखिए होता क्या है, एक क्वेश्चन आपसे हमेशा पूछा जाता है कि कौन सा विटामिन है जो पानी में घुलनशील है और कौन सा विटामिन पानी में घुलनशील नहीं है। तो आपको कैसे याद रखना है कि अकड़ है, ए के E D, अकड़ है पानी में नहीं घुलेंगे। भाई साहब ये पहले ही बोल रहा है ये बालक कि भाई हम में तो अकड़ है, हम तो पानी में घुलेंगे ही नहीं, ठीक है। तो अकड़ में क्या आ रहा है दोस्तों, अकड़ में सारे शब्द आ रहे हैं, अकड़ है भाई, अकड़ है इसीलिए नहीं घुल रहे हैं। तो अकड़ में विटामिन ए हो जाएगा, विटामिन के हो जाएगा, विटामिन ई हो जाएगा और विटामिन डी हो जाएगा। दोस्तों ये वाला जो कंसेप्ट है, ये वाला ट्रिक है आपको यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेंगे। ये एक तरह से फ्री टाइम में मैंने सोच करके आपके लिए बनाया है, इसलिए ये मत सोच लेना कि सर ने कहीं से कॉपी कर लिया। भाई कॉपी करने की आदत नहीं है, बिल्कुल भी आदत नहीं है कॉपी करने की, ठीक है। अब ये देखिए, अब यहाँ पर है बेचारे पानी में घुल गए, अब बेचारे पानी में घुल गए तो बेचारे में एक तो आ रहा है बी, तो ये विटामिन बी हो गया, और बेचारे में सी आ रहा है तो क्या है, विटामिन सी। तो बेचारे पानी में घुल गए यानी विटामिन बी और विटामिन सी क्या है, पानी में घुलनशील है। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ समझ में आएगा। समझ में आया तो प्लीज यार लाइक करें। आप इसे भूलना चाहेंगे तो भी नहीं भूल सकते, मेरी गारंटी है। जब भी एग्जाम आया फट से आप इसे राइट कर देंगे। अक्कड़ से आपको याद होगा, जिसमें अक्कड़ है भाई वो वाला तो घुलेगा ही नहीं, बेचारे हैं वही घुलेगा, और बेचारे में बी आ रहा है और सी आ रहा है तो ये घुल जाएंगे दोनों, बिल्कुल सिंपल सी बात है। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं आगे। अब हम बात कर, बात करते हैं दोस्तों खनिज लवण की। देखिए खनिज लवण क्या होता है, खनिज लवण का पाचन हमारे शरीर में नहीं होता है। अब कैसे नहीं होता है मैं बताता हूँ। जैसे मान लीजिए ये एक पाइप है, ये पाइप, अब यहां पर जो है खनिज लवण जा रहे हैं दोस्तों इस प्रकार से अंदर की ओर, ठीक है, ये जा रहे हैं। तो अब इनका पाचन नहीं होगा, यानी कि इन्हें कोई तोड़ेगा फोड़ेगा नहीं, इन्हें कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा, ये जा रहे हैं जो जा ही रहे हैं, यानी हमारे आहार नाल के अंदर ये चले जाएंगे आगे। ठीक है, इनका सिर्फ अवशोषण होता है, डायरेक्ट जो सतह है यहां से खींच लेगा इसे, तोड़ेगा फोड़ेगा कुछ नहीं है। डायरेक्ट जो है नेचुरल जो है जिस अवस्था में इसे खींच लेता है हमारा शरीर, इन्हें कोई पाचन क्रिया नहीं करता। हमारी रोटी होती, रोटी को तो हम जटिल टुकड़े से सरल टुकड़े के अंदर तोड़ता है हमारा शरीर, उसे पीस देता है आटे की तरह, लेकिन यहाँ पर खनिज लवण को ऐसा कुछ नहीं होता है। पाचन दोस्तों इसके अंदर बिल्कुल नहीं होता है, ये हमें ध्यान रखना है। ठीक है, अब आगे चलते हैं। आगे है कि नहीं शरीर को ऊर्जा प्राप्त होती। देखिए ऊर्जा प्राप्त इससे नहीं होती, ऊर्जा प्राप्त हमारे शरीर को किससे होती है, कार्बोहाइड्रेट, हमने कल ही पढ़ा था, वसा और प्रोटीन, प्रोटीन इन तीनों से होती है, बाकी किसी से हमें ऊर्जा प्राप्त नहीं होती, तो इससे ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है दोस्तों। ठीक है, खनिज का शरीर में अवशोषण होता है, अभी बताया मैंने, सिर्फ यहां से ये जो अवशोषण हो जाएगा, इसे खींच लेगा हमारा शरीर। ठीक है, शरीर के संचालन में सहायक है, हमारे शरीर को चलाने के लिए सहायक है। अब मुझे बताइए, आप आप बोलेंगे सर तो क्या जरूरत है सर, अगर खनिज लवण नहीं हो तो क्या फर्क पड़ेगा। आप मुझे बताओ, अगर आपने चाय पी है, आपने अगर चाय पी है, इस चाय के अंदर मान लीजिए शक्कर नहीं है, क्या आपको मजा आएगा? नहीं आएगा। इसी प्रकार शरीर को भी मजा नहीं आएगा। बहुत देसी भाषा में समझा रहा हूं आपको, यानी कि हमारे शरीर को भी जो है हर एक चीज की जो है इनमें से जरूरत होती है। अगर थोड़ा सा भी गड़बड़ हो जाएगा तो हो सकता है कोई बीमारी हो जाए, है ना, साइड इफेक्ट हो जाए कोई सा भी, तो इन सारे खनिज लवण की जरूरत होती है हमारे शरीर को। अब एक एक हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर लोह तत्व। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों लोह तत्व की। लोह तत्व यानी कि एफ ई यानी फेरिक होता है इसका नाम, है ना, ये फेरिक जो है फारसी शब्द है। इसकी कमी से दोस्तों, लोह तत्व की कमी से एनीमिया रोग हो जाता है। हमने रक्त के अंदर पढ़ा था, रक्त के अंदर देखिए थोड़ा सा समझ लीजिए, रक्त के अंदर होता है दोस्तों आरबीसी, है ना, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स बहुत सारे होते हैं, या आरबीसी की बात करें, आरबीसी में होता है दोस्तों हीमोग्लोबिन, इस हीमोग्लोबिन में होता है दोस्तों ये फेरिक यानी लोह तत्व, और इस लोह तत्व की कमी होगी। देखिए अब समझना बात को, लोह तत्व की मान लो कमी है तो क्या होगा, हीमोग्लोबिन कम बनेगा, हीमोग्लोबिन कम बनेगा तो आरबीसी के लिए कार्य कम करेगा, आरबीसी कम है, आरबीसी कम है तो रक्त कम है, और रक्त कम है तो दोस्तों क्या हो गया, रक्त की कमी यानी खून की कमी, खून की कमी हो गई, और खून की कमी होने से दोस्तों जो रोग होता है उसे बोलते हैं एनीमिया रोग।
समझ में आया होगा दोस्तों, समझ में आया तो प्लीज लाइक करें यार, बहुत ही सिंपल चीज है। तो इस रोग को दूर करने के लिए हरी पत्ती वाली सब्जियां यानी हरी सब्जियां खानी चाहिए, हरी सब्जियां है ना, जिसके अंदर क्या है, लोह तत्व की मात्रा बहुत ज्यादा होती है दोस्तों, ठीक है। अब बात करेंगे हम यहाँ पर सोडियम की। सोडियम को Na से लिखा जाता है, ठीक है, सोडियम की। अब देखिए सोडियम की कमी से क्या होता है दोस्तों, रक्तचाप कम हो जाता है, यानी कि ब्लड प्रेशर बीपी है ना, बीपी जो है हमारी कम हो जाती है, है ना। ऐसी अवस्था में देखिए अगर लगातार कम होती रहती है बीपी, मान लो ब्लड प्रेशर आपका कम हो रहा है, रक्तचाप, तो इसे बोलते हैं हाइपोटेंशन। क्या बोलते हैं दोस्तों इस अवस्था को? हाइपोटेंशन बोलते हैं। लगातार अगर आपका रक्तचाप कम होता जा रहा है, बीपी लो होती जा रही है, तो ये हाइपोटेंशन कहलाता है। और मान लीजिए बीपी हाई होती जा रही है लगातार, तो इसे बोलते हैं हाइपरटेंशन। तो ये पूछ लिया जाता है एग्जाम के अंदर, तो हमें थोड़ा ये ध्यान रखना है कि लगातार अगर रक्तचाप की कमी है तो इसका मतलब हाइपोटेंशन है, और लगातार वृद्धि है तो हाइपरटेंशन है। अब इसे याद कैसे रखेंगे? आपने कभी कभार सुना होगा, जो थोड़े बहुत पढ़े लिखे एजुकेटेड है उनके मुंह से सुना होगा, जब ज्यादा कोई फॉर्म में आता है, एटीट्यूड ज्यादा दिखाता है किसी को, तो वो बोलता है कि ज्यादा हाइपर मत हो, चुपचाप बैठ जा, हाइपर मत हो, यानी हाइपर का मतलब उछलना, ऊपर आना। तो यहाँ पर भी वृद्धि का मतलब है उछलना, ऊपर आना, ठीक है दोस्तों, इसीलिए यहाँ पर आ गया हाइपर, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं ये अब समझ में आ गया होगा, ये डाउट नहीं रहा होगा आपके दिमाग में। अब यहाँ पे क्लोरीन लिखा है दोस्तों, क्लोरीन का भी यही काम है। क्लोरीन का मेन काम क्या है दोस्तों, हमें पता है हमारे आमाशय के अंदर यानी पेट के अंदर, आमाशय के अंदर हमें पता है HCl एक अम्ल बनता है, अम्ल है ना, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। अब इसमें देखिए कैल्शियम का ये हो गया आपका यहाँ पर है ना, सॉरी क्लोरीन का हो गया Cl, ये हाइड्रोजन के साथ जुड़ गया। अब आप बोलेंगे सर ये हाइड्रोजन कहाँ से? आपने पानी पिया, बहुत सारी जगहों से अलग अलग हाइड्रोजन आ सकती है। आपने पानी पिया, पानी में क्या है दोस्तों, H2O, और ये इधर से क्लोरीन है, क्लोरीन आपने लिया है, ये यहाँ पर आ गया है। तो अब क्लोरीन का Cl है और एक H यहां से ले लिया मान लो, तो ये क्या बन गया दोस्तों, यहाँ पर HCl बन गया। और HCl बनते ही ये काम हो गया। HCl क्या है, एक तरह का अम्ल का कार्य करता है हमारे शरीर में, जो जीवाणु विषाणु को थोड़ा मारने का कार्य करता है ना, अम्लीय माध्यम बनाता है हमारे भोजन को, ठीक है। उम्मीद करता हूं ये समझ में आया होगा। अब चलते हैं आगे। आप बोलेंगे कि सर ये ऐसे कैसे बन जाते हैं, है ना, कभी कभार HCl बन रहा है, कभी H2O बन रहा है सर, कभी कभार CO2 बन रहा है, कभी कभार O2 बन रहा है। मुझे बताइए क्या आप घर पे हलवा बनाते हैं और रबड़ी बनाते हैं, क्या दोनों में सेम चीज डालते हैं क्या? नहीं, अलग अलग चीजों से अलग अलग चीज बनती है। आपको हलवा बनाना है, आटा लेना पड़ेगा, घी लेना पड़ेगा, आपको उसके अंदर शक्कर डालनी पड़ेगी, बादाम किशमिश जो भी है आपको डालना पड़ेगा, तब हलवा बनेगा। अब मुझे बताइए, आप एक तरह से आलू ले रहे हैं, एक तरह से टमाटर ले रहे हैं उसके साथ, और आप मिर्च ले रहे हैं, फिर बोल रहे हैं कि मैं हलवा बना रहा हूं, क्या संभव है? नहीं है। तो इसी प्रकार से दोस्तों यहां पर भी जो है एक हाइड्रोजन आएगा, एक क्लोरीन आएगा, तो ये मिलकर के जो है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बना देंगे। बस इसी प्रकार से सबका एक अलग अलग स्ट्रक्चर है, सबका अलग अलग मुंह है अपना। हम आदमी हैं, हम मनुष्य हैं, तो क्या है, हमारे हाथ पांव है, हमारा मुंह है, तो ये हमारी पहचान है। तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की पहचान है दोस्तों कि एक हाइड्रोजन होगा और एक क्लोरीन होगा, ठीक है। इसलिए ऐसे फालतू के दिमाग में क्वेश्चन नहीं लाना है हमें।
अब चलते आगे। अब देखिए, अगर रक्त की बात तो कर ली, रक्तचाप जो है अगर कम हो रहा है तो हाइपोटेंशन है और लगातार बढ़ रहा है तो हाइपरटेंशन है। अब बात करते हैं अगर सोडियम जो है यहाँ पर ये लगातार हमारे शरीर के अंदर बढ़ रहा है तो क्या होगा? सोडियम अगर बढ़ रहा है तो हाइपरनेट्रीमिया हो जाएगा। देखो बढ़ने वाले को हाइपर बोलते हैं, ये तो हमें पता है, तो बस कंसेप्ट हमारा क्लियर है। सोडियम की मात्रा बढ़ रही है तो हाइपरनेट्रीमिया, और अगर घट रही है तो हाइपोनेट्रीमिया। ये देखो हाइपो यहां पर आ गया वापस, बिल्कुल सिंपल है। नेट्रीमिया आपको थोड़ा सा इसमें ध्यान रखना है, ठीक है। अब ये सोडियम जो है किसमें होता है? नमक में होता है, यानी नमक, यानी नमकीन, जो भी नमकीन नमकीन पदार्थ होंगे खाने के, उसके अंदर क्या है? सोडियम होगा। सिंपल सी बात है। जैसे नमक है, नमक के अंदर क्या होता है दोस्तों? नमक के अंदर होता है NaCl, ये NaCl होता है नमक के अंदर, तो इसमें क्या आ गया है? देखो ये सोडियम आ गया, इसके अंदर ये क्लोरीन भी आ गया, ठीक है। तो नमकीन जो भी चीजें हैं उनके अंदर ये सोडियम क्लोरीन ये पाए जाते हैं ना, इनके पोषक तत्व है एक ही प्रकार के, ठीक है। अब चलते आगे दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं। अगर दोस्तों पसंद आ रहा है तो प्लीज यार लाइक जरूर करें। अब बात करेंगे दोस्तों हम यहाँ पर कैल्शियम की। आपने टूथपेस्ट जो है, टूथपेस्ट, इस टूथपेस्ट ब्रेक के अंदर देखा होगा टीवी के अंदर, वहां पर एक आपको एक डाढ़ दिखाई जाती है, उसके अंदर बोला जाता है कि इस टूथपेस्ट में है कैल्शियम की भरपूर मात्रा। तो कैल्शियम का मतलब क्या है दोस्तों? इसका सरासर मतलब है कि ये दांतों और हड्डियों को मजबूत बनाता है। आपने बॉर्नविटा देखी होगी, बॉर्नविटा है ना, टीवी तो सब देखते हैं दोस्तों, उसके अंदर लिखा होता है कि कैल्शियम पक्का बना हुआ आएगा, यानी कि आपकी हड्डियों को मजबूत बनाएगा। बच्चों की हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए क्या है, इस कैल्शियम की जरूरत होती है। और दांतों को मजबूत बनाने के कोलगेट से हम ब्रश करते हैं तो इसके लिए भी कैल्शियम है। तो दांतों और हड्डियों को मजबूत बनाता है कौन? कैल्शियम, ठीक है। यहाँ पर मैग्नीशियम और फास्फोरस भी यही कार्य करते हैं, लेकिन इनका जो यहाँ पर हस्तक्षेप होता है ये थोड़ा कम होता है दोस्तों, ठीक है। अब देखिए इसकी कमी से क्या होता है, इसकी कमी से तीन प्रकार के रोग होते हैं दोस्तों, ठीक है। रिकेट्स, हम कहाँ आ गए, हम थोड़ा आगे चले गए है ना, पीछे चलते हैं। इसकी कमी से दोस्तों तीन प्रकार के रोग होते हैं, एक तो रिकेट्स है, एक है ओस्टियोमेलेशिया और एक है ओस्टियोपोरोसिस। आप बोलेंगे सर याद नहीं होगा, अरे कैसे नहीं होगा याद, अभी करवाता हूं ना। रिकेट्स है दोस्तों, यहाँ पर रिकेट्स है, ये होता है दोस्तों बच्चों के अंदर, ठीक है ना, यानी कि बच्चों की अगर हड्डियां कमजोर हैं तो उसे रिकेट्स बोलेंगे। और ओस्टियोमेलेशिया इसे बोलेंगे दोस्तों, वयस्क के अंदर अगर हड्डियां कमजोर रहेंगे तो उसे ओस्टियोमेलेशिया बोलेंगे। और किसी वृद्ध, है ना, वृद्ध व्यक्ति के अंदर जो है अगर यहाँ पर हड्डियां कमजोर है उसकी, तो उसे ओस्टियोपोरोसिस कहेंगे। अब इसे याद कैसे करेंगे, बच्चे हैं जो रैकेट खेलते हैं, आपने रैकेट देखा होगा, ये इस प्रकार से ये वाला रैकेट खेलते हैं बच्चे, है ना दोस्तों। बहुत सारे गांव में बच्चे नहीं खेलते, थोड़ा सुविधाओं का अभाव होता है, लेकिन कोई बात नहीं, है ना, इसे मैं इसलिए डायग्राम से समझ आ रहा हूं। ये इस प्रकार से रैकेट्स खेलते हैं। तो कौन खेलते हैं रैकेट्स? बच्चे खेलते हैं। तो आपको इससे ध्यान रह जाएगा कि बच्चों में जो है रैकेट्स नाम का ये रोग पाया जाता है। फिर ओस्टियोमेलेशिया, अब देखिए अगर व्यक्ति जो है यहाँ पर, ये व्यक्ति जो है वयस्क है, है ना, वयस्क, अब ये व्यक्ति वयस्क है तभी तो घूमने फिरने लायक है। तो मान लो ये वयस्क है यानी कि एकदम जवान है, तो कहाँ चला गया है? मलेशिया चला गया। कहाँ चला गया दोस्तों? मलेशिया चला गया। तो आपको इससे थोड़ा आइडिया लग जाएगा कि वयस्क व्यक्ति के अंदर जो है ओस्टियोमेलेशिया नाम की बीमारी होती है, जिससे में हड्डियां कमजोर होती है। अब वृद्ध के अंदर क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर ऑस्टियोपोरोसिस है। पोरो से आप याद रख सकते हैं पैर, और शीश से याद रख सकते हैं सिर, यानी कि बूढ़ा है तो उसके हाथ पैर जो है दर्द कर रहे हैं, काम नहीं कर रहे हैं, ठीक है। पोरोसिस में पोरो से पैर और सिस से सिर याद रख सकते हैं। इसे आप कभी नहीं भूलने वाले, ये मेरी गारंटी है। भूलना हो तो भूल करके दिखाए, आप नहीं भूल सकते इसे, ठीक है। अब चलते आगे दोस्तों। हाँ, इसके जो स्रोत है क्या क्या है? दूध, मांस, मछली और अंडा, इन सभी के अंदर जो क्या है कैल्शियम पाया जाता है, ठीक है दोस्तों। अब चलेंगे आगे, आगे समझते हैं हम यहाँ पर आयोडीन के बारे में समझते हैं। देखिए आयोडीन जो है यह जो है थायरोक्सिन हार्मोन के निर्माण में सहायक है। अब कैसे है? अब यहाँ पर जैसे ही मान लीजिए आयोडीन की कमी होती है दोस्तों, तो ये आपको दिख रहा है ये गलगंड रोग हो जाता है, यानी गेंगा रोग, जहां से हमारी ये थायराइड ग्रंथि है, थायराइड ग्रंथि है ना दोस्तों, थायराइड ग्रंथि। अब ये थायराइड ग्रंथि से क्या होता है ना दोस्तों कि जैसे ही आयोडीन की कमी है तो ये ग्रंथि है इसमें यहां से फूल जाती है, यहाँ गले में ही होती है, अब फूलेगी तो ये इस प्रकार से ये आकार ले लेगी, ठीक है दोस्तों। तो ये थायराइड थायराइड जो ग्रंथि है इसके अंदर जो हार्मोन है वो कौन सा हार्मोन है? थायरोक्सिन। थोड़ी बाहर से अगर नॉइस आए, आवाज आए मशीन की, तो थोड़ा कोऑपरेट कर लेना यार। पड़ोस में एक पेड़ है, बहुत सा पुराना पेड़ है, वो उसको काट रहे तो हो सकता है थोड़ी आवाज आए, उससे आपको ऐसा लगे कि यार क्या हो रहा है, है ना। इसकी कमी से देखिए, आयोडीन की कमी से गलगंड रोग मैंने आपको ये बता दिया है, ठीक है। इसके मुख्य स्रोत क्या है? नमक, समुद्री भोजन, हरे पत्ते वाली सब्जियां, मछली, काला नमक। यानी कि आयोडीन है, आयोडीन के क्या होता है दोस्तों? NaCl, यानी कि NaCl यानी ये भी एक तरह से क्या है, नमकीन टेस्ट है। नमकीन का मतलब होता है दोस्तों खारा टेस्ट, ठीक है। उम्मीद करता हूं समझ में आया होगा दोस्तों। अब चलते आगे, आगे समझते हैं। अब यहां पर देखिए अत्यंत अल्प मात्रा में, यानी कि बहुत ही कम मात्रा में, बहुत हम कहां आ गए, आगे चले गए क्या? ओ लो फिर से आगे चले गए, कहां जा रहे हैं हम? यहां से ले लेते हैं थोड़ा। हाँ, यहां पर अत्यंत अल्प मात्रा में, देखिए अत्यंत यानी कि बहुत कम मात्रा, बहुत कम मात्रा है किसी चीज की, यानी एक तो जस्ता, तांबा और कोबाल्ट ये हमारे शरीर में होते, कभी कभार क्वेश्चन दोस्तों यहां से भी पूछ लिया जाता है। तो जस्ता है इंसुलिन के लिए, यानी इंसुलिन के निर्माण के लिए जो है क्या है, जस्ता काम आता है। अब ये मत सोचना कि जस्ता सारा जस्ता ही रहेगा, अल्प मात्रा में यानी कि दोस्तों बहुत ही कम मात्रा में। अब ये इंसुलिन कहाँ होता है, हमने पढ़ा था अग्नाशय, पेनक्रियास पढ़ा था दोस्तों अग्नाशय। इसके अंदर हमने लेंगर हेल्स पढ़ा था, लेंगर हेल्स, लेंगर हेल्स द्वीप समूह, ये पढ़ा था दोस्तों, इसके अंदर हमने अल्फा, बीटा और गामा कोशिकाएं पढ़ी थी। तो ये बीटा कोशिकाओं के ऊपर पाया जाता है इंसुलिन। इंसुलिन ये इंसुलिन एक प्रकार का दोस्तों ये हार्मोन है, ठीक है। ये पाया जाता है बीटा कोशिकाओं में, किसके अंदर? अग्नाशय यानी पेनक्रियास के अंदर। उम्मीद करता हूं समझ में आओगा, एक बार लाइक जरूर करें यार। अब तांबे की बात करते हैं तो तांबा जो हीमोग्लोबिन और अस्थियों के निर्माण में है ना, हमारा हीमोग्लोबिन जो है कहां पर होता है? आरबीसी के अंदर। और इस हीमोग्लोबिन के अंदर और क्या होता है? अभी पढ़ा था हमने, क्या होता है दोस्तों? लोह तत्व होते हैं, लोह तत्व यानी Fe। तो यहां पर हीमोग्लोबिन जो है इसके निर्माण में जो है तांबे की भी भूमिका है, ठीक है दोस्तों। ये भी क्वेश्चन पूछ ले, थोड़ा समझना है। अस्थियों के निर्माण में, अस्थियों के निर्माण में दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखना है तांबे का थोड़ा सा रोल है, यानी कि अल्प मात्रा में होता है, ठीक है। क्वेश्चन आ जाए कभी कभार तो ऐसे ध्यान रखना है। अब बात करते हैं दोस्तों कोबाल्ट की। कोबाल्ट जो है आरबीसी तथा विटामिन 12 के संश्लेषण में, यानी कि आरबीसी के निर्माण में भी थोड़ा सा ये कोबाल्ट भाई साहब जो है थोड़ा काम करते हैं, और विटामिन 12 है ना। अब देखिए यहाँ में बी ट्वेल्व बहुत सारे हैं, बी सिक्स है, बी सेवन है, इनको जो है अलग वीडियो में पढ़ाना पड़ेगा दोस्तों। यहाँ पर पढ़ाऊंगा मैं तो सारा जो इकट्ठा होगा, अचानक जब इकट्ठी होती है ना चीजें, कुछ समझ में नहीं आता है, लगता है समझ में आ रहा है लेकिन वही पाँच दस दिन बाद भूल जाते हैं। तो यहाँ पर विटामिन की बात है तो ये विटामिन बी वाले विटामिन को अलग से पढ़ाऊंगा, और यहाँ पर जितने भी खनिज जो हमने खनिज तत्व की बात करी थी उसमें कौन कौन से पोषक तत्व है उनके बारे में भी उस वाले वीडियो में बात करेंगे, ठीक है। तो आप निश्चिंत रहे, पढ़ाना मेरा काम है, पढ़ना आपका काम है। अब चलते हैं आगे दोस्तों, आगे समझते हैं जल के बारे में। देखिए जल जो है एक अकार्बनिक पदार्थ है। अब अकार्बनिक पदार्थ क्यों बोला है? इसके अंदर जो है कार्बन नहीं है। आप बोलेंगे सर कैसे, तो मुझे बताओ जल का सूत्र क्या होता है? एच टू ओ, इस प्रकार से होता है। अब एच टू ओ के अंदर मुझे बताओ क्या कार्बन दिख रहा है क्या आपको इसके अंदर? नहीं दिख रहा है, तो नहीं दिख रहा है तो आगे ए लगा दिया है कि ए कार्बनिक, यानी कि ए कार्बनिक मतलब जिसमें कार्बन नहीं है, बहुत सिंपल चीज है। तो ये ए कार्बनिक है तथा ये मानव शरीर में लगभग पैंसठ से सत्तर प्रतिशत जल होता है इसमें, ठीक है दोस्तों, पैंसठ से सत्तर प्रतिशत, ये थोड़ा ध्यान रखना है। ये पसीने एवं वाष्प द्वारा शरीर का ताप नियंत्रित करता है। ये सिर्फ आपको टीचर यहाँ पर पढ़ा करके आगे निकल लेगा, लेकिन मैं आपको समझा रहा हूँ कैसे जिंदगी भर आप नहीं भूलेंगे। ये आपका मटका है, मान लीजिए, समझना मेरी बात को, ये मटका है, इसके अंदर पानी भरा हुआ है। अब गर्मी के अंदर इतनी ज्यादा गर्मी है, टेम्परेचर बाहर का इतना ज्यादा है, लेकिन मटके का पानी ठंडा है, ऐसा क्यों? देखिए इस मटके के यहाँ पर जो है, यहाँ पर इस दीवार पर छोटे छोटे से छेद होते हैं, बिल्कुल छोटे छेद। उससे क्या है कि पानी बाहर की ओर आता है। कभी कभार नई मटके के अंदर आप देखते हैं पानी टपकता है थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का, ये गीली ही रहती है उसकी दीवार बाहर से। अब जैसे ही ये दीवार गीली है दोस्तों, तो बाहर की हवा जो है इसके कॉन्टेक्ट में आती है, यानी खींचता है, और यहाँ का जो माहौल है आसपास का ये कर देता है ठंडा दोस्तों, मटके का आसपास का। तो ये माहौल ठंडा करने से क्या होता है, मटके के अंदर का पानी ठंडा हो जाता है। बिल्कुल सिंपल सी बात है। तो हमारी बॉडी जो है दोस्तों, ये हमारा शरीर है, मान लीजिए ये हमारी बॉडी है, इस बॉडी के अंदर भी छोटे से महीन छेद होते हैं जिससे पसीना बाहर निकलता है। अब ये पसीना जल के रूप में यहाँ से बाहर निकल रहा है, तो बाहर निकल रहा है तो दोस्तों जैसे ही वायुमंडल की हवा इससे टकरा रही है, टकराने पे क्या होता है, हमारी स्किन के यहाँ पर क्या है, एटमॉस्फेयर यानी वातावरण क्या हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा। तो ठंडा होने पे क्या है दोस्तों, हमारा शरीर जो है ठंडा रहेगा। वरना आप सोच लीजिए कि आप 40-45 डिग्री टेम्परेचर में चले जाएंगे और शरीर भी अगर उतना ही गर्म हो गया अंदर से तो आप जल जाओगे, मर जाओगे। आपके जो सेंसिटिव अंग है, आपके मस्तिष्क, हृदय, ये सारा खत्म हो जाएगा। तो पसीना इसमें बहुत बड़ा रोल निभाता है दोस्तों, ताप नियंत्रित करता है। अब कैसे करता है मैंने आपको बिल्कुल प्रैक्टिकली यहाँ पर यह समझा दिया। पसीना बाहर आएगा, जैसे यहाँ पर पसीना बाहर आया, अब क्या है, बाहर की हवा इस पे लगेगी, लगेगी तो यहाँ पर क्या है कि एक तरह से ठंडा वातावरण बन जाएगा, और अगर बॉडी के चारों ओर ठंडा वातावरण बन जाएगा तो अंदर की ओर भी ठंडक रहेगी। उम्मीद करता हूँ समझ में आएगा दोस्तों। अब चलते आगे। यह पाचन परिवहन तथा उत्सर्जन में सहायक है। उत्सर्जन यानी कि कोई भी पदार्थ को जो है बाहर की ओर निकालना। जैसे मूत्र के अंदर देख लीजिए आप, एक तरह से पानी की मात्रा भी होती है उसके अंदर, तो उसके साथ जो है यूरिक अम्ल वगैरह बहुत सारे जो है यूरिया बाहर की ओर चले जाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये एक तरह से जल के साथ ही संभव है पाचन परिवहन में, यानी कि हमारा पाचन जो है, भोजन खाया पिया है वो आगे की ओर जा रहा है, तो इसके अंदर पानी भी घुला होता है दोस्तों, है ना, जिससे लस लसा थोड़ा सा बन जाता है। ठीक है, एक गोल बन जाता है, गोल तैयार होता है, तो इससे आगे की ओर जाता है, तो उसमें भी पाचन परिवहन। देखिए परिवहन आपने सुना होगा, परिवहन बस, राजस्थान परिवहन बस, तो परिवहन का मतलब होता है दोस्तों एक जगह से दूसरी जगह ले जाना। ठीक है, इसी प्रकार से तो पाचन परिवहन में भी सहायक है, यानी पचे हुए भोजन को एक जगह दूसरी जगह ले जाने में सहायक है। बहुत सिंपल चीज है दोस्तों। इसके मुख्य स्रोत उपापचय जल, तरल भोजन एवं पीने का जल है। देखो उपापचय जल, तरल भोजन। अब तरल भोजन कैसे है, जैसे आपने तरबूज खाया है, तरबूज खाया आपने, आपने ककड़ी खाई है, तो इसके अंदर दोस्तों पानी की मात्रा होती है, तो इससे भी आपने एक तरह से खाया है तो इसमें पानी की मात्रा है, तो ये पानी की कमी को दूर करेगा। पीने का जल जो है ये जल का कार्य कर ही रहा है। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से उपापचय जल, जो भी आप खा रहे पी रहे दोस्तों, उपापचय क्रिया हो रही है, जो भी आपने खाया है उसमें भी जल होता है। तो इस प्रकार से दोस्तों ये आपको ध्यान रखना है। और इसकी कमी से निर्जलीकरण हो जाता है। निर्जलीकरण का मतलब है दोस्तों होठ सूखना, त्वचा रुकी सुखी होना, बालों का झड़ना, ठीक है, चक्कर आना, कमजोरी आना, इस प्रकार से पानी की कमी से। ठीक है, ऐसे व्यक्ति को लगातार जो है पानी पीते रहना चाहिए। अब इसमें एक चीज और समझिए दोस्तों, पानी पीने के पानी में आर्सेनिक विष के कारण केराटोसिस नामक बीमारी हो जाती है। ठीक है, आपको ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, कभी कभार एग्जाम में आ जाए तो देख लेना, थोड़ा सा रखना है केराटोसिस, है ना। केराटोसिस जो बीमारी है किससे रिलेटेड है, किससे संबंधित है, तो जल से संबंधित है, है ना, आर्सेनिक विष। ठीक है, इस आर्सेनिक विष जो है एक तरह का जहर है दोस्तों, ठीक है, जहर है।
ठीक है, विष का मतलब जहर। अब जहर कैसे, मान लीजिए एक रोटी है, आपने अगर रोटी जो है दो दिन बाद इसे जो है बासी रोटी अगर खाई है, सूखी और बासी रोटी, तो ये एक तरह से विष का कार्य करती है दोस्तों। इसके ऊपर जो है फंगस लग जाते हैं, फंगस है ना, एक तरह से आपने नीले नीले देखोगे ऊपर की ओर आ जाते हैं। इसी प्रकार से आर्सेनिक एक विष का जो है उसका ही एक कारण है, यानी कि केराटोसिस है, ये बीमारी हो जाती है। ठीक है, उम्मीद करता हूं समझ में आया होगा। अब चलते हैं आगे। ये थोड़ा सा दिया है दोस्तों डायग्राम, इसका मकसद है कि थोड़ा जल वल बचा है यार, जब भी कोलगेट वगैरह करे तो ऐसा नहीं कि टोटी चल रही हो लगातार करते ही रह रहे हैं, ऐसा नहीं। जब भी आप ब्रश कर रहे हैं तो थोड़ा उसे बंद रखें, जब जरूरत हो तो फिर से खोल ले। ये छोटी छोटी ये चीजें उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देवे, है ना। मैं करता हूं दोस्तों, इसीलिए मैं ज्ञान दे रहा हूं, वरना अदरवाइज मैं नहीं देता हूं इसे ज्ञान। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर न्यूक्लिक अम्ल। देखिए न्यूक्लिक अम्ल बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो है कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और फास्फोरस से बने बहुलक है। बहुलक यानी कि एक तरह की इकाई जो है, एक तरह की कोई चीज जो है बार बार रिपीट हो रही है, उसे बहुलक कहते हैं। जैसे माला देखी है हमने, माला के अंदर एक ही प्रकार के मोती सौ बार रिपीट होते हैं, तो ये एक बहुलक है। ठीक है, बहुत सिंपल सी चीज है। अब इसके अंदर क्या है, कार्बन है, हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है और एक फास्फोरस। आप बोलेंगे सर क्या पढ़ा रहे हैं, पढ़ा नहीं रहा हूं, ये इसकी पहचान है। मैंने पहले ही बताया था आपकी पहचान है, जैसे आपके हाथ पांव मुंह है, आपका पेट है, तो ये आपकी पहचान है कि आप मनुष्य हैं। आपके सींग होते तो आपकी पहचान मनुष्य में नहीं होती, आपकी हो सकता है जानवर में होती। तो ये इसकी पहचान है कि कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और फास्फोरस होगा। ठीक है, इस प्रकार से। अब देखिए न्यूक्लिक अम्ल जो होता है ना दोस्तों, ये हमारी कोशिका के अंदर पाया जाता है। अब कोशिका से ही हमारे शरीर का निर्माण होता है। थोड़ा सा कोशिका के बारे में दो मिनट बता देता हूं मैं। जैसे ये दोस्तों एक ईंट है, ईंट है, ईंट से क्या होता है दोस्तों, दीवार का निर्माण होता है। इसी प्रकार हमारा मान लो चमड़ी है, इसके अंदर भी छोटी छोटी सी कोशिका है, वो कोशिका लगातार मिलकर के क्या है, उत्तक बनाएगी, उत्तक से फिर अंग बनेंगे, अंग से हमारा पूरा शरीर बनेगा दोस्तों। ठीक है, तो इस कोशिका का बहुत बड़ा रोल है, यानी कि एक ईंट के बिना दीवार नहीं बन सकती। इसी प्रकार कोशिका के बिना जो है हमारा शरीर यानी कि जीवों की उत्पत्ति नहीं हो सकती। ठीक है, कोशिका वाले टॉपिक को इससे अगले वाला जो वीडियो होगा, इस टॉपिक से अगले वाला, उसमें कोशिका ही कवर करने वाले हम। अब देखिए, अब न्यूक्लिक अम्ल जो है इस कोशिका के अंदर यहाँ केंद्रक पाया जाता है बीच में। ये केंद्रक को आप बाहर लेकर के आइए, ये केंद्रक बाहर, इस केंद्रक के अंदर न्यूक्लिक अम्ल होते हैं, यानी कि जिसके अंदर आरएनए और डीएनए, आरएनए और डीएनए पाए जाते हैं। ये आरएनए और डीएनए जो है हमारे आनुवांशिक गुण के लिए जिम्मेदार है, यानी कि हमारे पेरेंट्स की शकल और उनकी आदतें हमसे मिलती है, तो ये आरएनए डीएनए होते हैं इस कोशिका के केंद्रक में ही पाए जाते हैं। ठीक है दोस्तों, ये अल्प मात्रा हमारी कोशिकाओं में आरएनए डीएनए के रूप में होता है। ठीक है, मैंने समझा दिया है कोशिका के अंदर कैसा होता है। हाँ, थोड़ा सा इसका डायग्राम देख लीजिए। न्यूक्लिक अम्ल जो है दोस्तों दो प्रकार के होते हैं, आरएनए डीएनए। ये हम कोशिका वाले टॉपिक के अंदर कवर करेंगे, इसलिए ये मत सोचना कि सर ने आरएनए डीएनए नहीं समझा है, है ना। इसके अंदर फर्क कुछ नहीं होता है दोस्तों।
यहाँ पर साइटोसिन है, यहाँ पर भी साइटोसिन है, यहाँ पर है ग्वानिन है, यहाँ पर भी ग्वानिन है, यहाँ पर एडेनिन है, यहाँ पर भी एडेनिन है, यहाँ पर है यूरेसिल है दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पर क्या है, थायमिन है, बस फर्क यही है। और एक फर्क है कि यहाँ पर जो कुंडली है, ये दो कुंडलियां हैं दोस्तों, देखो एक कुंडली तो ऐसे चल रही है और एक कुंडली चल रही है दोस्तों ये वाली। कितनी कुंडलियां हैं, दो। तो डी से आपको समझना है, डी का मतलब dual, D O U B L E, double में डी आ रहा है तो डी से डबल यानी दो कुंडली है, आपको याद हो जाएगा। तो एक याद हो गया, दूसरा ऑटोमेटिक याद हो जाएगा, ठीक है। अब एक यूरेसिल और थायमिन ये पूछा जाता है, थायमिन और यूरेसिल इन दोनों में फर्क आप कैसे याद रखेंगे, है ना, यानी कि दोनों है डबल है, तो कैसे, बिल्कुल सेम टू सेम है, यानी डिट्टो, हम बोलते हैं ना डिट्टो, डिट्टो है यार, बिल्कुल तेरी कॉपी है, डिट्टो है। तो डिट्टो में क्या आ रहा है, डी भी आ रहा है और टी भी आ रहा है, डिट्टो। क्यों हमने डिट्टो ही शब्द क्यों चुना, क्योंकि यहाँ द्विकुंडली है, दोनों ही सेम है, इसलिए डिट्टो है दोनों, है ना, दोनों सेम है। तो डी और टी, यानी डी से तो आपका क्या हो जाएगा डीएनए, और टी से क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर थायमिन, ये हो गया थायमिन, ये थायमिन। कितना सरल है, इससे आप कभी नहीं भूलेंगे, ठीक है। उम्मीद करता हूं दोस्तों समझ में आया होगा। अब एक और होता है कि एक होता है जैसे इंग्लिश में हम कहते हैं आर यू, आर यू है ना, are you ready, are you going to Udaipur, are you going to Rajasthan, इस प्रकार से। तो आर के अंदर क्या हो जाएगा, आर के अंदर तो ये आ रहा है आर, ये आर, आर का मतलब हो जाएगा आर एन ए, और यू का मतलब हो जाएगा यूरेसिल। इसे भी आप कभी नहीं भूल पाएंगे दोस्तों, गारंटी है मेरी, ठीक है। तो अब देखिए आरएनए की जो फुल फॉर्म होती है दोस्तों, यहाँ पर राइबो न्यूक्लिक एसिड होता है, ठीक है, यानी कि हिंदी में बोले तो यहाँ पर एसिड को अम्ल बोलते हैं, तो अम्ल हो जाएगा। डीएनए का होता है दोस्तों डाईऑक्सी न्यूक्लिक एसिड, है ना, डाईऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड होता है। तो ये इसके बारे में कोशिका वाले में कवर करेंगे, इसमें ज्यादा टेंशन हमें नहीं लेनी है, बहुत ही डिटेल से पढ़ाऊंगा, दिमाग के अंदर छप जाएगा आपकी, गारंटी है मेरी। अब चलते हैं आगे दोस्तों, फिर भी मैंने यहाँ समझाया, थोड़ा दिमाग में रहेगा आपके, लगेगा नहीं कि भाई ये काला अक्षर बेस बराबर है। अब देखिए जो है यहाँ पर ये एस, यहाँ पर जो हमारा ये है टॉपिक है, इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट क्या है दो, ठीक है ना, यानी कि न्यूक्लिक अम्ल है हमारा, इसके अंदर डीएनए और आरएनए तो हमने समझ लिया है। अब यहाँ पर गुणसूत्र की हम थोड़ी सी बात करेंगे न्यूक्लिक अम्ल के अंदर, है ना दोस्तों। यहाँ देखिए अनुवांशिक गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंचाने का कार्य करता है, ये हमने समझ लिया है। कैसे, क्यों कि न्यूक्लिक अम्ल में क्या होता है, आरएनए डीएनए, और ये आरएनए डीएनए होते हैं, यही जिम्मेदार है एक जगह से दूसरी जगह गुणसूत्र को पहुंचाएंगे पीढ़ी में, ठीक है। तो ये तो काम हो गया। अब एंजाइम के निर्माण होता प्रोटीन संश्लेषण का नियंत्रण करता है। एंजाइम जितने भी प्रकार के एंजाइम है दोस्तों, उनका जो निर्माण है वो जो है कौन करेगा, उसमें सहायता कौन करेगा, ये करेगा न्यूक्लिक अम्ल करेगा, और प्रोटीन संश्लेषण का नियंत्रण करेगा। जो यानी कि प्रोटीन बन रहा है हमारे शरीर के अंदर, उसका संश्लेषण का नियंत्रण करेगा। मैं आपको एक चीज और बता दूं कि जो प्रोटीन यानी जितने भी प्रकार के एंजाइम होते हैं दोस्तों, वो सारे प्रोटीन होते हैं।
समझ में आया होगा, इसलिए एंजाइम और प्रोटीन यहाँ साथ साथ लिखे गए हैं। जितने भी एंजाइम होते हैं, कोई सा भी एंजाइम हो, वो प्रोटीन होते हैं सारे, ठीक है। तो प्रोटीन के संश्लेषण का नियंत्रण कौन करता है यहाँ पर? न्यूक्लिक अम्ल, ठीक है। यह क्रोमेटिन जाल का निर्माण करते हैं। अब इसे समझिए थोड़ा आप, क्रोमेटिन जाल क्या होता है? मैंने आपको बताया था, जैसे एक कोशिका है, इस कोशिका के अंदर एक केंद्रक है, तो इस केंद्रक को आप बाहर लेकर गए, इस केंद्रक के अंदर भी आप देखेंगे तो आपको कुछ इस प्रकार से संरचना दिखेगी, यानी कि ये तो है दोस्तों क्रोमोसोम, क्रोमोसोम ये एक्स की तरह दिख रहा है क्रोमोसोम, यानी कि गुणसूत्र है ना, गुणसूत्र बोलते हैं, ये गुणसूत्र। और दोस्तों ये है आपका डीएनए, ये आपको दिख रहा है यहाँ पर, है ना। अब डीएनए क्यों बोला, डीएनए में क्या आ रहा है, डी से dual, D O U V L E, है ना, ड्यूअल यानी डबल। तो ये देखिए डबल है कि नहीं है दोनों, ये कुंडली नुमा संरचना अभी बताया पिछले वाले में, तो इससे हो गया डीएनए, है ना, देखते ही फट से पता चल गया हमें। दोस्तों ये जो होता है इसके बीच में जो आपको झाल दिख रहा है, ये ये दोस्तों ये जो झाल होता है ये होता है क्रोमेटिन जाल। क्या होता है दोस्तों? क्रोमेटिन जाल, क्रोमेटिन जाल। अब ये क्या कर रहा है दोस्तों, ये गुणसूत्र है, इन गुणसूत्र के अंदर ये जो डीएनए इसको बांधे रखने का कार्य करता है, यानी कि जोड़ने का कार्य कर रहा है, ठीक है ना। तो इसके जो ये क्रोमेटिन जाल है इसके निर्माण में जो है कौन सहायक है दोस्तों, यहाँ पर न्यूक्लिक अम्ल, ठीक है दोस्तों, न्यूक्लिक अम्ल सहायक है, ये हमें ध्यान रखना है। उम्मीद करता हूं दोस्तों समझ में आया होगा ये, है ना। आगे देख लेते हैं एक बार और कोई स्लाइड रही हुई या नहीं रही हुई है। हमारी स्लाइड खत्म है दोस्तों। तो एक बार मुझे बताए दोस्तों कैसा लगा है सेशन, ये हमारी ट्रिक है कैसे लगी है। इससे कोई भी क्वेश्चन आए मेरी गारंटी अगर आपने ये दो बार भी लेक्चर देख लिया ना तो इसके बाद कभी भी आपके गलत हो ही नहीं सकते, ठीक है ना। ये बहुत सारे ट्रिक है, बहुत ही बेसिक से समझा है मैंने, बहुत मजे मजे में समझा दिए। हाँ रही बात अगर इसकी बात रही है, विटामिन बी अलग अलग है मैंने बता दिया, इसको हम क्या करेंगे, इसको अलग स्लाइड के अंदर पढ़ेंगे। टू क्या होता है, विटामिन सी क्या होता है, यानी विटामिन जो है बी सिक्स क्या होता है, बी सेवन क्या होता है, बी ट्वेल्व क्या होता है, ये अलग ही स्लाइड के अंदर पढ़ना पड़ेगा। यहाँ पर पढ़ेंगे दोस्तों सारे गोल हो जाएंगे, मजा नहीं आएगा, ठीक है ना। तो अब चलते हैं हम, आ, चलते तो क्या है अब नए वीडियो में ही मिलेंगे यार, ठीक है। उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा है तो एक लाइक करके जाना और एक प्यारा सा कमेंट कर देना यार। प्यारा सा कमेंट करने से थोड़ा कॉन्फिडेंस मिलता है, अच्छा लगता है कि हम बच्चों के साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है दोस्तों।